हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का। अरे अरे यार, यहाँ मक्खी बैठ गई है। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके प्यारे यूट्यूब चैनल Exam Tak Warriors। आज हम इस वीडियो सेशन में डिस्कस करने वाले हैं कि BIS SSC जो Previous Year Cutoff गई थी वो कितनी गई थी, कितने स्टूडेंट्स क्वालिफाई हुए थे और लास्ट सेवन डेज की स्ट्रेटेजी क्या हो सकती है, आपको अंत टाइम में क्या पढ़ना क्या नहीं पढ़ना है। और पीडीएफ आपको फ्री वाला, जैसे कि मैंने आपको वादा किया था बीस तारीख से पहले दूंगा, तो आपको कहाँ मिलेगा टोटल हम इस वीडियो में जानने वाले हैं। चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि आप सभी को पता है कि हम BIS की क्लासेस आप सभी को देते रह रहे हैं, ठीक है ना। अब यहाँ पे हम बात करते हैं जो ये वैकेंसी आई थी BIS SSC की, स्पेशली हम इसी के बारे में बात करने वाले हैं, ठीक है ना। दो हमारे पास मुद्दे हैं, जैसा कि आपको मैंने पहले ही बता दिया है। और सबसे पहले दोस्तों एक बात मैं आपसे बताना चाहता हूं कि ये एसएससी या बैंक, ये वाला भी वीडियो है चैनल पे कि एसएससी टाइप का है कि बैंक टाइप का, तो उन वीडियोस को जाके देखिए। प्लेलिस्ट में BIS 2020 करके प्लेलिस्ट है, आप सभी जाकर मैथ्स, रीजनिंग, इंग्लिश और जीके सारे सब्जेक्ट को देख लीजिए। यहां तक की बात हो गई। अब बात करेंगे साथियों, मैंने आप सभी के लिए पीडीएफ जो है previous year based important question maths के, रीजनिंग के, इंग्लिश के और जीके के सभी टेलीग्राम ग्रुप पर भेज दिया हूं। जाकर आप सभी लोग क्या कर सकते हैं, उस पीडीएफ को डाउनलोड कर लीजिए और उसे पढ़िए, आपका ज्यादा फायदा होगा। ये तो बात हो गई। और अंतिम सात दिनों की अगर हम बात करते हैं लास्ट सेवन डेज स्ट्रेटजी की, तो आपको सात दिनों में कैसे क्या पढ़ना है हम इस वीडियो के अंत में उसके बारे में डिस्कस करने वाले हैं। चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। हम बात करेंगे ये जो इसका BIS SSC के अगर हम स्पेशली बात करने वाले हैं, तो साथियों चलिए हम बात करते हैं BIS SSC previous year में कट ऑफ कितनी गई थी। अरे यार, और उसके साथ साथ एक बात और बता देना चाहता हूं कि अगर आपके शिफ्ट वाइज एग्जाम हुए, जैसे एक शिफ्ट, दो शिफ्ट, तीन शिफ्ट, तो नॉर्मलाइजेशन होना तय है, नॉर्मलाइजेशन होगा, तो आप सभी लोग उसके लिए तैयार रहिएगा। बहुत सारे एग्जाम्स में जो नॉर्मलाइजेशन है बीस पच्चीस मार्क्स तक बढ़ गए हैं। तो अगर आप भी चाहते हैं कि आपके ज़्यादा से ज़्यादा मार्क बढ़े, तो पहला तो हार्ड शिफ्ट में आना चाहिए, इसका ये रूल है, और दूसरा आपके निगेटिव मार्किंग कम रहे, तभी जाके नॉर्मलाइजेशन का फायदा आपको मिलने वाला है। तो अगर आप नॉर्मलाइजेशन का फायदा उठाना चाहते हैं तो मैं शुरू से ही आपको बताते रहा हूँ और अभी भी बता रहा हूँ कि आप ज़्यादातर निगेटिव मार्किंग के चक्कर में मत पड़िएगा, ठीक है ना। जो क्वेश्चन आएगा वही क्वेश्चन करिएगा, जो क्वेश्चन नहीं आएगा उस क्वेश्चन को छोड़ दीजिएगा।
अब यहाँ पे बात करेंगे दो 2016 में इसका एग्जाम हुआ था। कब इसका एग्जाम हुआ था साथियों? 2016 में, अर्थात 2016 में इसका एग्जाम हुआ था, ठीक है ना। अब यहाँ पे जो रिजल्ट आ गया था 31/3/2016 को इसका रिजल्ट आ गया था। कब दोस्तों? 31 को, यानी कि 31 तारीख को और 31 मार्च को 2016 को इसका क्या आ गया था, रिजल्ट आ गया था। यहाँ पे बात करेंगे जो वैकेंसी थी, जो अभी हम 2020 में जो वैकेंसी आई इसके बाद उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। पहले Previous Year Cutoff और अच्छे से थोड़ी सी स्ट्रेटेजी जान लीजिए। जो वैकेंसी थी यहाँ पे एससी की वो थी साथियों 9, जो एससी की वैकेंसी थी वो थी 9, अर्थात 9 थी। तो यहाँ पे जो कट ऑफ गई थी, जो हाईएस्ट कट ऑफ गई थी, हाईएस्ट कट ऑफ की बात करेंगे, हाईएस्ट कट ऑफ जो गई थी दोस्तों वो गई हुई थी 148.75। हाईएस्ट कट ऑफ की बात करेंगे तो जो हाईएस्ट कट ऑफ गई थी वो गई 148.75 और जो मिनिमम गई थी यानी कि कम से कम वो था 138.50। पहले जो एग्जाम ये हुआ था 200 मार्क का ये पेपर था। कितने का साथियों? 200 मार्क के इसमें क्वेश्चन थे, यानी कि 100 क्वेश्चन थे 200 मार्क के, ठीक है ना। जैसा भी मतलब उस समय सिचुएशन ना हो, 100 क्वेश्चन 200 मार्क के, चाहे 200 क्वेश्चन 200 मार्क के, जैसा भी यानी कि जैसा भी रहा हो, यानी कि हमको लगता है 200 मार्क के थे क्वेश्चन, जो भी हो 200 मार्क के क्वेश्चन थे, तो हाईएस्ट जो था 148.75, यानी कि 200 में से यानी कि लाया गया तो 148.75 हाईएस्ट था, और जो मिनिमम था मतलब कम से कम 138.50। ये बात हो गई एससी की। यहाँ पे हम बात कर, कर देते हैं आपकी, तो जो पिछली बार वैकेंसी तो यूडीसी के नाम से थी, अपर डिवीजन क्लर्क के नाम से, लेकिन हम बात करेंगे यूडीसी को ही अब एसएससी बोलने जा, बोला, बोला जाने लगा है। मतलब पहले एसएससी को यूडीसी बोला जाता था, अब इसी को एसएससी बोला जाता है, बस यही डिफरेंस है। अगर हम थोड़ा सा आगे चलें, एसटी की वैकेंसी थी साथियों 13, जो कि अभी भी जो 2020 में जो वैकेंसी निकली हुई है नियर अबाउट उसी के आसपास एससी एसटी की वैकेंसी है। और पिछली बार जनरल और ओबीसी की कोई भी वैकेंसी नहीं थी, ठीक है ना, जनरल ओबीसी की कोई भी वैकेंसी नहीं थी पिछली बार। तो एसटी की 13, तो जो हाईएस्ट गया था कट ऑफ 140.50 और लोवेस्ट था 139.75। ये हाईएस्ट और लोवेस्ट यहाँ पे मैंने लिख दिया है, ठीक है ना, 140.50 और 139 पॉइंट से। तो लाइट का थोड़ा सा इशू है साथियों, सॉरी थोड़ा सा दिक्कत हो रही है, चलिए सही हो गया, लाइट का थोड़ा इशू है आज, अरे टेक्निकल है ये सब, क्या बताया जाए। तो एसटी का हाईएस्ट जो था 140.50 और लोवेस्ट था 139.75। और पीडब्ल्यूडी की बात करेंगे, पीडब्ल्यूडी का जो हाईएस्ट था वो था 141, पीडब्ल्यूडी का हाईएस्ट था तो 141। ये बात हो गई। अब यहाँ तक आपको करना क्या है, Safe Score की अगर हम बात करते हैं, आपकी इस बार की जो सिलेबस में है, जो मतलब 2020 के मैथ्स, रीजनिंग, इंग्लिश, जीके, यही आपका थोड़ा सा सिलेबस है। क्या क्या है? मैथ्स, रीजनिंग, इंग्लिश और जीके, ये आपके सिलेबस में है। अब आपको करना क्या है, सिलेबस में मैथ, रीजनिंग, इंग्लिश, जीके है और यहीं से क्वेश्चन आएंगे। ज्यादातर आपको क्वेश्चन से जो प्रैक्टिस सेट करने हैं ना, वो थोड़ा सा कैलकुलेटिव टाइप में आएंगे, इजी रहेंगे क्वेश्चन तो इजी ही रहेंगे, लेकिन हल्का कैलकुलेटिव हो सकता है। जैसे पॉइंटों में आंसर आए इस तरीके से, सात के जगह पे जीरो पॉइंट सेवन आए, कुछ मतलब कैलकुलेटिव टाइप के जो है आपके न्यूमेरिकल्स क्वेश्चन आ सकते हैं। इंग्लिश एकदम इजी लेवल की थी। पिछली बार जो इंग्लिश हुआ था अभी कुछ दिन पहले टेक्निकल वाला असिस्टेंट का, टेक्निकल असिस्टेंट का इंग्लिश इजी थी, रीजनिंग भी ठीक ही ठाक था, और जीके मतलब जो करंट अफेयर पूछा था 2019 का पूछा था और 18 का भी कुछ था, 20 का भी कुछ था, तो वो मैटर नहीं रखना है आपको। प्रीवियस जो है सिक्स मंथ के करंट अफेयर वैसे रेडी करने हैं। छह मंथ के करंट अफेयर आपको क्या करने पढ़ने हैं, छह मंथ का करंट अफेयर अच्छे से पढ़ना है। अगर छह मंथ के पहले का भी पढ़ना चाहते हैं तो थोड़ा बहुत पढ़ सकते हैं, फायदा ही करेगा, नुकसान नहीं करने वाला है, ठीक है। तो ये बात रह गई। और यहाँ पे मैंने पीडीएफ इसका क्या किया, टेलीग्राम ग्रुप पर सारा का सारा पीडीएफ सेंड कर रखा है, टेलीग्राम ग्रुप पे सारा का सारा पीडीएफ सेंड कर रखा है, ध्यान रखिएगा। तो जाके पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिए। और अंतिम सेवन डेज की स्ट्रेटेजी यही है कि जो मेरे चैनल पे वीडियोज हैं Bis 2020 करके, उन वीडियोज को देखिए। और कुछ मैं और इम्पोर्टेंट टॉपिक्स का जो है पीडीएफ शेयर करने वाले, जैसे जो भी हाल फिलहाल में न्यूज में रहे हैं, आईपीएल, युद्धाभ्यास के क्वेश्चन और जीआई टैक्स वाले, सबका मैं पीडीएफ रेडी कर रहा हूँ, फ्री में दे दूंगा। और बहुत सारे लोग जो है Bis के लिए जो है पेड कोर्स लॉन्च कर रखे हैं। क्या दोस्तों, पेड कोर्स लॉन्च कर रखे बहुत सारे मतलब यूट्यूबर, तो पेड कोर्स के चक्कर में ना पड़े, सात दस दिनों में कुछ नहीं होगा, बता देना चाहता हूँ। मेरे ऑलरेडी यूट्यूब पर उतनी ज़्यादा अधिक से वीडियोज पड़ी हुई हैं जो पेड कोर्स में पढ़ाएंगे, अच्छी अच्छी क्वालिटी वाली वीडियो जाके चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो पेड कोर्स के चक्कर में आपको नहीं पढ़ना है, बाकी सब मटेरियल मैं फ्री में भेज दिया और फिर भेज दूंगा, कोई भी दिक्कत की बात नहीं है। जो सब लोग पेड का कोर्स लेकर बेचते हैं ना यार, मैं क्या बताऊँ, एक तो बच्चा किसी तरीके से फॉर्म को फिलअप करता है, ऊपर से पेड कोर्स लोग लॉन्च कर देते हैं, थोड़ा सा दुख होता है इस बात का। कोई बात नहीं, फिलहाल वो मेरा मैटर नहीं है, आपका मैटर है, क्या करेंगे क्या नहीं। इतनी सी बात समझ में आ गई। आपको ज़्यादा से ज़्यादा प्लेलिस्ट में वाली वीडियोस को देखनी है और ज़्यादा से ज़्यादा रिवाइज करना है, बस दो ही काम करिए। रिवीजन पे ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करिए, और उसके साथ साथ वीडियोस को देखते रहिए, बाकी जो न्यूज अपडेट जो भी रहेगा मैं देते रहूंगा, कोई भी दिक्कत की बात नहीं है। और यहाँ पे एसएससी का जो ग्रेड पे है दोस्तों वो भी बता देना चाहता हूँ, चौबीस सौ है। एसएससी का जो ग्रेड पे है वो चौबीस सौ है। और उसके साथ साथ यहाँ पे इस बार की जो वैकेंसी है सेवेंटी नाइन है। इस बार जो वैकेंसी है सेवेंटी नाइन है, आप सभी लोग जानते हैं। और Safe Score में तब भी वन ट्वेंटी बता रहा था और अब भी वन ट्वेंटी ही बता रहा हूँ। Safe Score में मेरे कोई भी बदलाव नहीं आया है, बशर्ते मेरा ही Safe Score देखकर बहुत सारे यूट्यूबर्स कॉपी करते हैं कि इसी के आसपास बताते हैं, कोई बात नहीं चलिए, लेकिन वन ट्वेंटी आपको स्कोर करना ही करना है लगभग में, ठीक है ना। तो जैसे भी करके निगेटिव मार्किंग भी है, ये बात पता होनी चाहिए आप सभी को, बार बार वही चीज़ नहीं बताऊंगा कि निगेटिव मार्किंग है। ये सब बातें हो गई, कोई भी दिक्कत की बात नहीं है, मैं हूँ आपको फ्री में पढ़ाते रहूँगा। तो बस यही यही सब बातें हैं। जो भी साथी हमारे से नए जुड़े रहे ना टेलीग्राम पे जरूर जुड़ जाइए और जय हिंद जय भारत का कमेंट जरूर करें। कोई भी प्रॉब्लम हो डिस्क्रिप्शन में आपके लिंक है टेलीग्राम पे बता सकते हैं या फिर इसी कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मैं उसको सॉल्व करने का प्रयास करूंगा। और जो सेंटर दूर गया उसके लिए मैं लगातार ट्वीट कर रहा हूँ, देखिए क्या होता है। वैसे चेंज करने का चांस कम है, लेकिन मैं अपनी साइड से प्रयास कर रहा हूँ, ठीक है ना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम और सभी साथियों को राधे राधे।